हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आइए आज हम पाठ वास्तविक संख्याएं के अंतर्गत पढ़ेंगे अपरिमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण। अपरिमेय संख्याओं के पुनर्भ्रमण में हमने अब तक पढ़ा है कि परिमेय और अपरिमेय संख्याएं मिलकर वास्तविक संख्याएं बनाती हैं। हम ये भी पढ़ चुके हैं कि संख्या रेखा पर हम अपरिमित संख्याओं का स्थान निर्धारित कर सकते हैं। यहाँ हम सिद्ध करेंगे कि वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन, वर्गमूल पाँच तथा व्यापक रूप में वर्गमूल p अपरिमेय संख्याएं हैं, जहां p एक अभाज्य संख्या है। अपरिमेय संख्या हम किसे कहते हैं? संख्या s अपरिमेय संख्या कहलाती है यदि उसे p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता हो, जहां p और q पूर्णांक हैं और q शून्य के बराबर नहीं है। अपरिमेय संख्याओं के कुछ उदाहरण जिनसे आप परिचित हैं निम्नलिखित हैं। वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन, वर्गमूल पंद्रह, पाई, माइनस वर्गमूल दो बटा वर्गमूल तीन, शून्य दशमलव एक शून्य, एक एक शून्य, एक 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 शून्य, एक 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 शून्य इत्यादि। वर्गमूल पाँच को अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए हमें निम्नलिखित प्रमेय की आवश्यकता पड़ेगी, जिसकी उत्पत्ति अंकगणित की आधारभूत प्रमेय पर आधारित है। आइए देखते हैं ये प्रमेय क्या कहती है। मान लीजिए p एक अभाज्य संख्या है। यदि p a square को विभाजित करती है तो p a को भी विभाजित करेगी, जहां a एक धनात्मक पूर्णांक है। आइए देखते हैं आपकी प्रश्नावली 1.3 क्या कहती है। पहला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इसका हल हम इस प्रकार करेंगे। इसके विपरीत मान लीजिए कि वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। हम किसी भी परिमेय संख्या को p बटा q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p तथा q दो पूर्णांक हैं और q शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए वर्गमूल पाँच को हम p बटा q लिख सकते हैं। यदि p तथा q को उभयनिष्ठ गुणनखंड से विभाजित करें तो वर्गमूल पाँच को हम लिख पाएंगे a बटा b।
और a और b सहभाज्य हैं। अतः वर्गमूल पाँच बराबर होगा a बटा b या वर्गमूल पाँच गुना b बराबर होगा a। दोनों तरफ वर्ग करने पर हमें मिलेगा पाँच गुना बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर या बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर बटा पाँच। यहाँ हम देख रहे हैं कि पाँच ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः पाँच ए को भी विभाजित करेगा। ये हमने प्रमेय में देखा था। अतः ए को हम पाँच सी के बराबर मान लेते हैं क्योंकि ए पाँच द्वारा विभाजित होता है, अर्थात ए का पाँच कोई गुणनखंड है। इसलिए हम लिख सकते हैं पाँच बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। क्यों? क्योंकि हमने इसमें ए बराबर पाँच सी रखने पर पाँच बी स्क्वायर बराबर पाँच सी होल स्क्वायर या पाँच बी स्क्वायर बराबर पच्चीस सी स्क्वायर आ जाएगा, जिसको हम लिख पाएंगे बी स्क्वायर बराबर पाँच सी स्क्वायर या सी स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर बटा पाँच। यहाँ पाँच बी स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः पाँच बी को भी विभाजित करेगा। इसको हम ले लेते हैं समीकरण संख्या दो। समीकरण एक तथा दो से हम पाते हैं कि पाँच ए तथा बी दोनों को विभाजित करता है, जिसमें पाँच एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। परंतु इससे इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है कि ए और बी में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यह विरोधाभास हमें इस कारण प्राप्त हुआ है क्योंकि हमने एक त्रुटिपूर्ण कल्पना कर ली है कि वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। अतः हम निष्कर्ष निकालते हैं कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। दूसरा प्रश्न देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि तीन जमा दो वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। ठीक उसी प्रकार इसमें भी हम विपरीत मान लेंगे कि तीन जमा दो वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है, अर्थात हम सह अभाज्य हैं। ऐसी संख्याएं a और b जहां b शून्य के बराबर नहीं है ज्ञात कर लेते हैं और तीन जमा दो वर्गमूल पाँच को a बटा b लिख लेंगे। अतः दो वर्गमूल पाँच बराबर a बटा b माइनस थ्री। देखिए इसको हम लिख पाएंगे a बटा b माइनस थ्री।
इसको अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं, वर्गमूल पाँच बराबर ए माइनस थ्री बी बटा दो बी। चूँकि ए तथा बी पूर्णांक हैं और दो तथा तीन भी पूर्णांक हैं, इसलिए ए माइनस तीन बी बटा दो बी एक परिमेय संख्या है। जबकि हम ये जानते हैं, अभी हमने सिद्ध किया था वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इससे एक विरोधाभासी परिणाम प्राप्त होता है कि वर्गमूल पाँच परिमेय संख्या है। ऐसा विरोधाभासी परिणाम हमारी गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है कि तीन जमा दो वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। अतः हम कह सकते हैं कि तीन जमा दो वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। दूसरा प्रश्न देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय हैं। पहला, एक बटा वर्गमूल दो। मान लीजिए कि एक बटा वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। हम किसी भी परिमेय संख्या को p बटा q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p तथा q दो पूर्णांक हैं और q शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए p बटा q बराबर होगा एक बटा वर्गमूल दो। यदि p तथा q को उभयनिष्ठ गुणनखंड के विभाजित करके लिखें एक बटा वर्गमूल दो बराबर a बटा b, तो a और b सहभाज्य हैं। अतः वर्गमूल दो बराबर होगा b बटा a के, या हम लिख पाएंगे वर्गमूल दो गुणा एक बराबर b। दोनों तरफ वर्ग करने पर हमें प्राप्त होगा दो ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर। इसको हम समीकरण संख्या एक मान लेते हैं, या ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर बटा दो। यहाँ दो बी स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः दो बी को भी विभाजित करेगा। इसमें हम b बराबर टू के माना और टू और b द्वारा विभाजित होता है, अर्थात b का दो कोई गुणनखंड है, इसलिए दो ए स्क्वायर बराबर दो के होल स्क्वायर में b बराबर टू के रखने पर हमें प्राप्त होगा, देखिए टू ए स्क्वायर बराबर फोर के स्क्वायर। इसमें टू से कैंसिल करने पर हमें क्या मिलेगा, ए स्क्वायर बराबर दो के स्क्वायर। दो ए स्क्वायर को विभाजित करेगा, अतः दो ए को भी विभाजित करेगा।
इसको समीकरण संख्या तीन मान लेते हैं। समीकरण दो तथा तीन से हम पाते हैं कि दो ए तथा बी दोनों को विभाजित करता है, जिसमें दो एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। परंतु इससे इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है कि ए और बी में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यह विरोधाभास हमें इस कारण प्राप्त हुआ है क्योंकि हमने एक त्रुटिपूर्ण कल्पना कर ली है कि एक बटा वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। अतः हम निष्कर्ष निकालते हैं कि एक बटा वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है। आइए तीसरा प्रश्न देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि सात गुना वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इसमें भी ठीक उसी प्रकार इसके विपरीत मान लीजिए कि सात गुना वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है। हम किसी भी परिमेय संख्या को p बटा q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p तथा q दो पूर्णांक हैं और q शून्य के बराबर नहीं है। इसलिए p बटा q हम लिख सकते हैं सात गुना वर्गमूल पाँच के बराबर। यदि p तथा q को उभयनिष्ठ गुणनखंड से विभाजित कर लें तो हम लिख पाएंगे सात गुना वर्गमूल पाँच को a बटा b के बराबर, जहां a और b सहभाज्य हैं। अतः सात गुना वर्गमूल पाँच बराबर होगा a बटा b के, या हम लिख पाएंगे सात वर्गमूल पाँच b बराबर a। ये हमने तिरछी गुना की और हमें यहाँ वर्गमूल पाँच प्राप्त हुआ a बटा सात b के बराबर। आप ध्यान से देखिए, हम जानते हैं वर्गमूल पाँच अपरिमेय संख्या है और दाहिनी तरफ आप देख रहे हैं ये परिमेय संख्या है। क्या ये संभव है? चूँकि a तथा b पूर्णांक हैं और सात भी पूर्णांक हैं, इसलिए a बटा सात बी एक परिमेय संख्या है, जबकि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इससे एक विरोधाभासी परिणाम प्राप्त होता है कि वर्गमूल पाँच परिमेय संख्या है। ऐसा विरोधाभासी परिणाम हमारी गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है कि सात गुना वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है, अतः सात गुना वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। आइए दूसरा भाग देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि छः जमा वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है।
इसके विपरीत मान लीजिए कि छः जमा वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। हम किसी भी परिमेय संख्या को p बटा q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां p तथा q दो पूर्णांक हैं और q शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए p बटा q बराबर होगा छः जमा वर्गमूल दो। यदि p तथा q को उभयनिष्ठ गुणनखंड से विभाजित कर लें तो हम लिख पाएंगे छः जमा वर्गमूल दो बराबर a बटा b, जहां a और b सहभाज्य हैं। अतः छः जमा वर्गमूल दो बराबर होगा a बटा b या वर्गमूल दो बराबर होगा a बटा b माइनस छः। इसको हम लिख पाएंगे वर्गमूल दो बराबर a माइनस छः बी बटा b। देखिए, चूंकि a तथा b पूर्णांक हैं और छः भी पूर्णांक है, इसलिए a minus छः बी बटा b एक परिमेय संख्या है, जबकि वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है। इससे एक विरोधाभासी परिणाम प्राप्त होता है कि वर्गमूल दो परिमेय संख्या है। ऐसा विरोधाभासी परिणाम हमारी गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है कि छः जमा वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। अतः हम कह सकते हैं कि छः जमा वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है। आइए अब समय है गृह कार्य का। कुछ प्रश्न अभ्यास के लिए ले लीजिए। प्रश्न संख्या एक, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल तीन एक अपरिमेय संख्या है। प्रश्न दो, सिद्ध कीजिए कि पाँच माइनस वर्गमूल तीन एक अपरिमेय संख्या है। प्रश्न संख्या तीन, दर्शाइए कि तीन गुना वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है। अब देखिए हमने क्या-क्या इस एपिसोड में पढ़ा। निम्नलिखित प्रमेय की जानकारी प्राप्त की। मान लीजिए p एक अभाज्य संख्या है। यदि p a square को विभाजित करती है तो p a को भी विभाजित करेगी, जहां a एक धनात्मक पूर्णांक है। हमने यह भी दर्शाया कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। हमने यह भी दर्शाया कि तीन जमा दो वर्गमूल पाँच, सात वर्गमूल पाँच, छः जमा वर्गमूल दो आदि संख्याएं अपरिमेय हैं। आशा है बच्चों आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।